Hey guys welcome back to Maryam ka magic और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ बहुत ही अमेजिंग सी रेमेडी जो कि आपके होठों के लिए है। अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई डार्क और सूखी पपड़ी जैसी हो गए हैं ना तो आज की रेमेडी आपके लिए बहुत यूज़फुल होने वाली है। आज मैं बहुत सिंपल से इंग्रेडिएंट्स के साथ natural and Halal lip balm घर पे ही बनाना सिखाऊँगी। तो आप अगर नए हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आपको देखने को मिलती रहें। तो गाइज़ ये lip balm जो हमने बनाना है ना, इसके लिए मैं यहाँ पे एक जो ग्लास का, की कटोरी होती है ना कांच की, वो मैं ले रही हूँ और आप किसी भी चीज़ में बना सकते हो। सबसे पहला इंग्रेडिएंट इसमें जो हमने डालना है वो है कोकोनट ऑयल, जो कि हम सभी के घर में अवेलेबल होता है, बहुत सस्ता भी होता है और आपके लिप्स को ना ये बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़ करता है, बहुत जो ड्राइनेस होती है इसे हील कर देता है। और इसके अलावा भी कोकोनट ऑयल में जो है ना बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती है। तो सेकेंड इंग्रेडिएंट जो है हमारा वो है आमंड ऑयल और बादाम का तेल थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता है, बट आप इसे छोटी वाली जो इसकी बॉटल आती है ना, आप इसे ले सकते हो और ये आपके काफ़ी सारे रेमेडीज़ में काम आ जाएगी। तो यहाँ पे हमें ज़्यादा ऑयल नहीं चाहिए बादाम की। और थर्ड इंग्रेडिएंट जो है हमारा वो है पेट्रोलियम जेली। तो ये मैं छोटी सी फाइव रुपीज़ वाली जो इसकी डिब्बिया जो आती है ना, वो मैं ली हूँ। तो पेट्रोलियम जेली के बारे में कुछ लोगों को मिसकंसेप्शन है कि ये एनिमल फैट से बनी होती है, इसलिए आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हो कि पेट्रोलियम जेली जो है किस चीज़ से बनती है। इस पर मैंने एक वीडियो भी देखा है, तो उस वीडियो का लिंक जो है ना वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी ताकि आप अपने सेटिस्फेक्शन के लिए उसे देख लो और आपको ये यकीन हो जाए कि ये lip balm जो है ना बिल्कुल नेचुरल है और हलाल है। तो इसे आप लगाते हो तो उसके बाद आपकी लिप्स पिंक भी हो जाएंगी और जो है आप नमाज़ भी पढ़ सकोगे। तो जो फोर्थ और फाइनल इंग्रेडिएंट है हमारा वो है बीटरूट जूस। और यहाँ पे मैंने एक पूरे बीटरूट का जो है जूस लिया है। जूस बनाना बहुत आसान है, आपने इसे ग्रेट करना है बीटरूट को पील करने के बाद और उसके बाद इसे स्ट्रेन कर लेना है। हाथ से ही आप उसे मसल सकते हो और उसके बाद स्ट्रेन कर लो। और यहाँ पे हमारा जो जूस है वो तैयार है। आप चाहो तो इसमें हाफ बीटरूट का जूस लो, मैं यहाँ पे ज़्यादा ली हूँ क्योंकि मेरे लिप्स बहुत ज़्यादा डार्क हैं। और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून जो है ना इसमें मैं आमंड ऑयल, बादाम का तेल जो होता है वो डाल रही हूँ। इससे भी आपकी स्किन जो है ना मॉइस्चराइज होती है, साथ ही साथ ये सॉफ्ट एंड सपल भी हो जाएगी और कुछ जो स्किन जो डार्क होती है ना उसमें लाइटनिंग का भी ये काम करता है। तो इसके बाद मैं जो नेक्स्ट ले रही हूँ कोकोनट ऑयल, ये भी मैं सेम अमाउंट में ले रही हूँ। आप इसमें थोड़ा सा कम ज़्यादा कर सकते हो, इससे कुछ भी जो है आपकी जो ये lip balm जो है ना वो बिगड़ेगा नहीं। तो इस तरह से मैंने इसे ले लिया है और इसमें मैं फ़ाइनल इंग्रेडिएंट जो डाल रही हूँ वो है Vaseline और इसे आप मैं एक चम्मच ही ले रही हूँ, इसे भी आप ज़्यादा या कम कर सकते हो। तो ये हम इसलिए ले रहे हैं ना ताकि इसकी अच्छी सी कंसिस्टेंसी बन जाए और ये ठहरे हमारे लिप्स पे। अदरवाइज़ आप ऑयल को भी सिर्फ यूज़ कर सकते हो, बट lip balm हमने बनाना है तो उसको एक प्रॉपर lip balm का फॉर्म देने के लिए हम यहाँ पे Vaseline यूज़ कर रहे हैं। तो अब हमारा जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है वो है इसे मिक्स करना। इसमें आपको थोड़ा सा टाइम लग सकता है, बट कोई नहीं, आपको घर बैठे इतना अच्छा सा नेचुरल सा जो lip balm मिल रहा है उसके लिए आप इतना मेहनत तो कर ही सकते हो। तो इसे आपने मिक्स करना है। शुरू में आपको ऐसा फील होगा ना कि Vaseline जो है वो बिल्कुल भी डिज़ोल्व नहीं हो रहा है और ऑयल या बीटरूट का जो जूस है वो इसमें मिक्स नहीं हो रहा है, बट आप इस इसे मिक्स करते रहोगे ना, धीरे धीरे आपको फील होगा कि वो अच्छे से मिक्स हो रहा है, एक दूसरे में डिज़ोल्व होता जा रहा है, इस तरह से आपको लगेगा। तो बस इसे अच्छे से मिक्स करते रहना है। और यहाँ पे मैंने बीटरूट का जूस जो है ज़्यादा लिया है, बट आप इसे कम लें तो ज़्यादा बेहतर होगा अगर आप फर्स्ट टाइम बना रहे हो तो। और अगर आपके लिप्स बहुत ज़्यादा ड्राई है ना, तब आप इसे रात में ही कोशिश करें कि लगाएं, क्योंकि अगर आप दिन में इसे लगा करके घूमोगे ना तो घर पे आपको ज़रूर लोग कहेंगे कि तुम किसी का खून पी करके आई हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा डार्क लगता है। बट don't worry, आप पानी पियोगे या कुछ भी फेस वॉश करोगे ना तो ये बिल्कुल जो है रिमूव हो जाएगा, मतलब कि स्किन बहुत, लिप्स जो है आपके उससे स्टेन बहुत कम हो जाएगा बीटरूट का, क्योंकि हम लोग कच्चा बीटरूट यूज़ कर रहे हैं तो उसका स्टेन बहुत ज़्यादा नहीं आएगा। तो इसे आप रात में यूज़ कर सकते हो। और ग्रेजुअली जब आपके लिप्स जो है ना, आप एक से दो बार इसे अप्लाई करोगे तो वो काफ़ी हद तक मॉइस्चराइज हो जाएंगे और फिर आप इसे अप्लाई करोगे तो नॉर्मल lip balm जैसा फील होगा आपको, ऐसा नहीं लगेगा कुछ एक्स्ट्रा लगा लिए हो। तो इसे शुरू में आप रात में ही लगाएं और सवेरे आप उठ करके अपना लिप्स देखें तो काफ़ी मतलब विजिबल डिफरेंट आपको नज़र आएगा। तो ये देखिए मैं इसे अच्छे से मिक्स करती चली जा रही हूँ और जब पूरा मिक्स हो गया है तो ये बिल्कुल जो है ना वो lip balm के फॉर्म में आ गया है। बट अभी हमारा काम जो है ये पूरा नहीं हुआ। ये देखिए मैं इसे हाथ में लगा के दिखा रही हूँ, कितना जो ये है ना प्यारा सा कलर आ रहा है, लेकिन जब आप अचानक से लगाओगे फेस पे तो वो थोड़ा सा बहुत ज़्यादा बोल्ड लगेगा। तो इसलिए आप इसे रात में लगाओ और उसके बाद आप जब सुबह उठ के फेस धोओगे तो वो बिल्कुल हट जाएगा। इसे लगा के आप वज़ू नहीं बना सकते हैं क्योंकि इसमें Vaseline है, तो बेहतर ये होगा कि आप वज़ू बनाने के बाद इसे लगाएं। और यहाँ पे देखिए इसे मैंने फ्रिज में रख दिया था। फ्रिज में रखने के बाद इसके ऊपर का जो लेयर है ना वो जम गया है, लेकिन नीचे क्योंकि मैंने बीटरूट जूस ज़्यादा लिया था इसलिए नीचे लिक्विड है। और ये मैं छोटा सा कंटेनर ले ली हूँ ग्लास का, आप किसी भी चीज़ में जो आपको कंफर्टेबल हो, जो आपके पास अवेलेबल हो, उसमें इसे स्टोर कर सकते हो। अगर कुछ नहीं है तो आप इसी तरह से जो है अपने छोटी सी कटोरी में भी रख सकते हो। That is नो मैटर कि आप कैसे रख रहे हो, बस इसे आपने रेगुलर बेस पे यूज़ करना है। And I am I guarantee you कि आपको इसका रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा। और इसके बाद मैं फिर से इसे अच्छे से एक मिक्स दे रही हूँ ताकि ये अच्छे से जो है ना आपस में मिक्स हो जाए, असेंबल हो जाए। और इसके बाद मिक्स करने के बाद मैं इसे इस जार में जो है शिफ्ट कर दूँगी, इसे डालती जा रही हूँ। और ये देखिए मेरा जो lip balm है बिल्कुल तैयार हो गया है और इसे अब मैं फ्रिज में रख दूँगी और इसे आप 15 से 20 दिन तक ईज़िली यूज़ कर सकते हो। सो।